हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो जैसा कि आप सबको पता है कि डेली मॉर्निंग में हम लोग इतने ही समय जितने भी न्यूज़पेपर में न्यूज़ होती है आपके काम की, वो सारी न्यूज़ लेकर हम यहाँ पर आते हैं। तो हम लोग देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, उसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ेंगे। जैसा कि आज बीएड 2020 बैच वालों को पता है कि यूपी बीएड छात्र संघ 2020-22 बैच के जो बच्चे हैं आज वो ट्विटर कैंपेन चलाना चाहते हैं। तो अगर आप भी बीएड के बच्चे हो तो आप अपना आराम से जाइए और उनका आज साथ दीजिए। दस बजे समय से आज जो है हैशटैग स्टार्ट होगा। हैशटैग हमारा है प्रमोट UP बीएड 2020। तो जाइए और बढ़ चढ़कर हिस्सा लीजिए। आपको अगर मैं बता दूं तो जो हम लोगों का जो मेन जो ट्विटर है उसको आपको देख लेना है यहाँ पर, यानी toppershint का जो ऑफिशियल जो ट्विटर अकाउंट है वो यहाँ पर है। मैंने भी इस पर कल शाम को ट्वीट किया था कि यूपी बीएड प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों को प्रमोट किया जाए ताकि समय से द्वितीय वर्ष का पाठ्यक्रम सुचारू रूप से चालू हो तथा बीमारी के दौर में यह एक अच्छा कदम होगा। ठीक है, तो आ, मैंने जो कर दिया है, आपको इस ट्वीट का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप जाकर अपने सबसे पहले तो आप toppershint का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है इसको आप पहले फॉलो कर लीजिए। अब दूसरी बात यह है कि बहुत सारे बच्चे जो हैं कल से मैसेज कर रहे हैं कि सर मुझे जो है ट्विटर चलाना नहीं आता है, या सर मुझे चलाना आता है लेकिन मैं ये नहीं जान पाता हूँ किस तरीके के हैशटैग लिखे जाते हैं। तो उन सभी लोगों के लिए आपको ये सारी चीज़ें बता दी गई हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। तो मैं आपको बता दूं कि दो लिंक आपको नीचे मिलेगी, एक मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एक तो ये ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट जो toppershint चैनल का है उसको जाकर आपको फॉलो कर लेना है, और दूसरा मिलेगा कि आप कैसे ट्विटर चला सकते हो, कैसे आप ट्वीट कर सकते हो, वो भी आपको लिंक नीचे मिल जाएगी, तो जाकर आप इसको देख सकते हो। तो समय 10 बजे आप सभी लोग याद रखिएगा, क्योंकि जो ये आपका यूपी बीएड छात्र संघ है आप इनका साथ दीजिए तभी कुछ हो सकता है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आज की न्यूज़ की तरफ। सबसे पहले जो आज की न्यूज़ निकल कर आई है अमर उजाला न्यूज़पेपर में कि इस बार कॉलेजों में दाखिले की दौड़ बेहद सुस्त है। बिल्कुल सही बात है, कोविड की वजह से जो कॉलेज में जो प्रवेश प्रक्रिया या प्रवेश के लिए जो दौड़ होती थी हर बार, वो अब की बार दिखती नहीं, नहीं नजर आ रही। देखिए यहाँ पर लिखा है कि राजधानी के जिन कॉलेजों में हर साल एक एक सीट पर प्रवेश के लिए कांटे की टक्कर होती थी, वहां कोविड संक्रमण के कारण इस बार प्रवेश आवेदन के ही लाले पड़े हुए हैं। हालात यह है कि लगभग दो महीने से चल रही प्रवेश प्रक्रिया में कहीं 500 तो कहीं 1000 ही आवेदन आए हैं, जबकि सीटें इसके दोगुने से ज़्यादा हैं। तो ये वही रीज़न है कि जैसा कि कोविड की वजह से बताया जा रहा है कि जहां हर बार एक एक सीट के लिए दस दस बीस बीस आवेदन आ जाते थे, आज हालात ये हैं कि दुगनी सीट होते होते भी उतने आवेदन भी नहीं आ पा रहे हैं। इसका रीज़न ये है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली जो न्यूज़ है वो सिपाही भर्ती 2018 पर, परीक्षा को लेकर है। लिखा है लखनऊ सिपाही भर्ती 2018 के तहत दूसरे चरण में 17,600 पुलिसकर्मियों को प्रशिक्षित किया जाएगा। प्रशिक्षण निदेशालय ने पूरा शेड्यूल तैयार कर लिया है। प्रशिक्षण 28 जून से शुरू होगा। प्रशिक्षण निदेशालय के सूत्रों के अनुसार दूसरे चरण में नागरिकों पुलिस के 17,600 चयनित अभ्यर्थियों में से बावन सौ महिलाएं शामिल हैं। महिलाओं का प्रशिक्षण केंद्र अलग होगा। नए रंगरूटों के प्रशिक्षण के लिए कुल चौरासी केंद्र बनाए गए हैं। इसमें पीएसी और जिला स्तर पर छिहत्तर और प्रशिक्षण संस्थानों में आठ केंद्र बनाए गए हैं। जिन अभ्यर्थियों का प्रशिक्षण 28 जून से शुरू होगा, उनका एक माह का जिला स्तरीय प्रशिक्षण सोमवार से शुरू हो रहा है। चयनित अभ्यर्थियों को उनके गृह जनपदों में ज्वाइनिंग दी जा रही है। यानी कि ये चीज़ है कि जिन लोगों का प्रशिक्षण हो गया उनके उनको गृह जनपदों में ज्वाइनिंग दी जा रही है। बाकी जो सत्रह हज़ार छः सौ बचे हुए हैं, हालांकि इसमें उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ बच्चे थे, बाकी लोगों का पासिंग परोड जो है परसों हो चुका है। चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ जो है वो आर ओ ए आर ओ भर्ती को लेकर है। जैसा कि आपको पता है कि यूपी में जो जो चीज़ें चलती हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2016 के चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति कोविड के कारण फंसी हुई है। विवादों में घिरी इस परीक्षा का परिणाम जारी करने में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को पाँच साल का वक्त लगा। आप समझ सकते हो कि 2016 में फॉर्म पड़ा और भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई और अब जो है 2021 आ गया, यानी पूरे पाँच साल लगी इस भर्ती प्रक्रिया में, लेकिन अभी भी जो है इसकी नियुक्ति कहीं दूर दूर तक देखने को नहीं मिल रही है। लिखा है किसी तरह रिजल्ट तो जारी हो गया, लेकिन कोविड के कारण अभिलेख सत्यापन की प्रक्रिया शुरू नहीं की जा सकी। नतीजा कि अभ्यर्थियों की फाइलें आयोग में ही अटकी रह गई। तो ये इतनी न्यूज आई है कि आर ओ I R O की जो भर्ती 2016 में आई उसका अभी जो है रिजल्ट तक जारी नहीं कर पाए हैं लोग, यानी पाँच साल हो चुकी है और बहुत सारी जो दिक्कतें हैं वो बच्चों को झेलनी पड़ती हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगली जो है न्यूज उसको देखते हैं कि डीएलएड प्रशिक्षित दो जून को मनाएंगे काला दिवस। ये एक बड़ी न्यूज है, लिख कर आया है कि डीएलएड प्रशिक्षित जो है दो जून को काला दिवस मनाएंगे। डीएलएड बीटीसी बीएड के बेरोजगार प्रशिक्षितों ने ग प्राथमिक शिक्षक की पदों पर भर्ती की मांग को लेकर बीटीसी वेलफेयर एसोसिएशन के तहत डीएलएड बेरोजगार प्रशिक्षित दो को मनाएंगे काला दिवस को वर्चुअल बैठक की। निर्णय लिया गया कि शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर दो जून को काला दिवस मनाया गया मनाया जाएगा। दस से बारह लाख अभ्यर्थी नई शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं और हजारों पद रिक्त होने के बावजूद भर्ती नहीं की जा रही है। बैठक में अवनीश गुप्ता, तुषार शुक्ला, अखंड प्रताप, अमित कुमार, अनंत बलियान आज शामिल रहे आज शामिल रहे। ठीक है, तो दो जून को जो है काला दिवस मनाएंगे। रीजन सिर्फ उसका इतना है कि भर्ती जो है आ नहीं रही है, बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है और 10 से 12 लाख बच्चे जो हैं बीटीसी बीएड किए बैठे हुए हैं, लेकिन कुछ भी अभी इनकी भर्ती आती हुई दिखाई नहीं दी जा रही है। अगली जो न्यूज़ निकल कर आई है वो आई है कि फेल हुए साढ़े चार लाख विद्यार्थी भी बिना परीक्षा के हो जाएंगे पास। लिखा है कोरोना संक्रमण के कारण प्रदेश सरकार ने यूपी बोर्ड की हाई स्कूल की परीक्षा निरस्त कर दी है। इस निर्णय के बाद उनतीस लाख चौरानबे हज़ार तीन सौ बारह विद्यार्थियों को ग्यारहवीं में प्रमोट कर दिया जाएगा और इस निर्णय का लाभ उन विद्यार्थियों को भी मिलेगा जो पिछले साल हाई स्कूल की परीक्षा में फेल हो गए थे। ये उन लोगों के लिए तो भाई जो है बहुत गोल्डन चांस है, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है अब बहुत सारे चाहे जितना पेपर कैसा भी हो, हर साल तीन लाख चार लाख बच्चे फेल होते ही होते हैं यूपी में। तो तीन लाख चार लाख बच्चे जो पिछली बार फेल हो गए थे वो भी अब की बार प्रमोट हो जाएंगे और अब की बार जो फेल होने वाले रहे होंगे, जो नहीं पढ़ पाए होंगे, वो भी प्रमोट हो जाएंगे। तो इस हिसाब से तो बहुत सारे बच्चे जो हैं वो पास होंगे और उनके साथ जो है कुछ अच्छा हो जाएगा। फिर लिखा है अगले साल दें परीक्षा पर परीक्षा वर्ष 2021 माना जाएगा।
हाई स्कूल की परीक्षा भले ही निरस्त कर दी गई हो, लेकिन इंटर के छात्र छात्राओं की परीक्षा होगी। हालांकि अपर मुख्य सचिव आराधना शुक्ला की ओर से जारी दिशा निर्देशों में यह भी स्पष्ट किया गया कि अगर कोई परीक्षार्थी कोरोना संक्रमण के कारण कक्षा बारह की परीक्षा में शामिल नहीं हो पा रहा है तो उसे आगामी शैक्षणिक सत्र की बोर्ड परीक्षा में शामिल होने का अवसर दिया जाएगा, लेकिन परीक्षा वर्ष 2021 ही माना जाएगा। ये बिल्कुल जो है सही बात कहा गया आराधना जी के द्वारा कि इंटर की परीक्षा होगी। अगर इंटर में जो है आ, कोई बच्चा कोरोना संक्रमित है या वो नहीं जा सकता पेपर देने के लिए, तो कोई बात नहीं, उसको अगले साल जो है पेपर दिला दिया जाएगा और उसका जो परीक्षा वर्ष है वो 2021 ही लिखा जाएगा। तो ये अच्छी बात है। उसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पर तो लगभग सारी बातें हो गई है और उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में भी आ गई होंगी। तो हम लोग मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। और हाँ, जिन लोगों को ट्विटर चलाना नहीं आता, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाकर वहाँ से आप ट्विटर चलाना देख सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।